नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह
और पूरी जानकारी के साथ मैं हूं आपके संग प्रद्युम्न शर्मा। अगर आप Uttar Pradesh आने की सोच रहे हैं और ऐसे में आपकी गाड़ी के पीछे आपकी जाति लिखी है या कुछ भी लिखा है तो सावधान हो जाइए, क्योंकि अब Uttar Pradesh में चालान कटेंगे। जी हां, लखनऊ में पहला चालान Saxena जी का कटा है, तो अब ऐसा ना हो कि पंडित जी और अग्रवाल जी का चालान भी कट जाए। अगर आपकी गाड़ी के पीछे कुछ भी लिखा है या आगे कुछ लिखा है, नंबर प्लेट पर कुछ लिखा हुआ है, तो Uttar Pradesh में अब चालान कटने का फरमान यहाँ पर सुना दिया गया है और 500 से लेकर 2000 रुपये तक के चालान यहाँ पर काटे जाएंगे, जिस हिसाब से आपकी गाड़ी पर जाति सूचक शब्द लिखे होंगे या स्टिकर कोई लगाया होगा। तो ऐसे में भारती, सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा हो रहा है कि ये कदम क्यों उठाया गया है?
ये कदम जाहिर तौर पर ये ये एक लंबा वक्त गुजर चुका है प्रद्युम्न, क्योंकि पहले ये ऐसा नहीं है कि एक्ट अभी आया है, ये बहुत पहले से आ चुका है और बहुत पहले, करीब एक साल पहले की अगर हम बात करें तो एक साल पहले भी ये जो है इस तरीके से कार्रवाई की गई थी। लेकिन अब जो ये कदम उठाया गया है उसके पीछे स्पेसिफिक रीजन ये बताया गया है कि मुंबई के एक शिक्षक हैं जिन्होंने पीएमओ को एक चिट्ठी लिखी थी और उसमें कहा था कि Uttar Pradesh में जो गाड़ियां चलती हैं उन सभी के ऊपर जो है वो जाति सूचक शब्द लिखे जाते हैं, जिससे कि लोगों की जो भावनाएं हैं और तमाम तरीके की चीजें जो है वो आहत होती हैं। और इसी के चलते पीएमओ ने यूपी सरकार को एक लेटर लिखा और उसके बाद यूपी सरकार की तरफ से ये कार्रवाई की गई, जिसके चलते अब नोएडा में तमाम जगहों पर ये ये कार्रवाई की जा रही है। ट्रैफिक पुलिस के द्वारा जो है वो गाड़ियां रोकी जा रही हैं, चालान किए जा रहे हैं और तमाम जो भी एक्शंस लिए जाने चाहिए इसके तरीके से वो एक्शंस जो है लिए जा रहे हैं।
बिल्कुल, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि आपने आमतौर पर देखा होगा कि गाड़ियों के पीछे लिखा होता है कि पूर्व विधायक या फिर विधायक, पूर्व विधायक की पत्नी, पूर्व विधायक का भाई, इस तरीके का नाम लिखा दिया जाता है, क्योंकि अपना रौब दिखाना होता है कि आपको अगर चेकिंग हो रही है पुलिस की तो आपको कोई रोके ना। अगर आप ग्रेटर नोएडा जाते हैं तो वहां पर सबसे ज़्यादा गाड़ियों में Gurjar लिखा हुआ होता है। क्यों? क्योंकि वहां पर उनका रौब चलता है, तो वो अपना रौब दिखाने के लिए इस जाति सूचक शब्द को लिखवा लेते हैं। ऐसा ही नहीं है एक कोई जाति की हम बात नहीं करेंगे, अनेक ऐसी जाति हैं जो अपना रौब दिखाने के लिए इस तरीके का प्रयोग किया जाता है, गाड़ियों के पीछे नाम लिखाए भी जाते हैं और उसका कहीं ना कहीं प्रभाव भी पड़ता है, जिसके चलते ये अब सरकार ने सख्त फैसला सुना दिया है कि अब ऐसा कोई अगर जाति सूचक शब्द लिखा जाता है जिससे अपना रौब दिखाया जाए या उसका दुरुपयोग किया जाए, क्योंकि ऐसे बहुत से नाम होते हैं या ऐसे बहुत सी पोस्ट होती है। मान के चलिए अगर आप पुलिस में, आपने पुलिस में गाड़ी के पीछे पुलिस लिखवा रखा है तो आपको कहीं ना कहीं उससे फायदा मिल जाएगा, या ऐसे बहुत चीज़ें होती है जिससे आपको फायदा मिल सकता है, तो उस पर भी पाबंदी है। अगर आपकी नंबर प्लेट फैंसी है, भारतीय इसमें एक खास बात यह भी है कि अगर आपकी नंबर प्लेट, जो नंबर प्लेट होती है वो फैंसी होती है तो उस पर भी कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि साफ तौर पर यह बोल दिया गया है कि Uttar Pradesh में सबसे ज्यादा नंबर प्लेट फैंसी देखी जाती है, जो बड़ी ही स्टाइलिश आमतौर पर बनाई जाती है। लेकिन अगर हम का, कानून की बात करते हैं तो उसमें साफ तौर पर यह लिखा गया है कि जो आपकी नंबर प्लेट है वो बहुत ही सिंपल एंड सोबर होनी चाहिए, जिसके चलते यहाँ पर अनेक तरीके के एक्शन लिए जा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अब चालान भी काटे जा रहे हैं और लगातार चालानी कार्रवाई भी हो रही है। लेकिन भारतीय चालानी कार्रवाई से इस तरीके के जो जाति सूचक शब्द लिखे जाते हैं उस पर रोक लग पाएगी?
प्रद्युम्न, जहां तक बात है कि फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा इस बारे में हम जरूर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं इस बात पर भी आपका ध्यान जरूर लेकर आना चाहूंगी कि न सिर्फ फैंसी नंबर प्लेट की जो आप बात कर रहे थे, न सिर्फ फैंसी नंबर प्लेट होती है बल्कि नंबर प्लेट से नंबर ही गायब होता है और सिर्फ जाति सूचक शब्द जो है वो वहां पर लिखा होता है। तो ये अपने आप में काफी निंदनीय है और दुखद भी है कि इस तरीके से लोग अपनी जाति का प्रदर्शन करते हैं। और जहां तक आपने बात कही कि फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, तो ऐसे में कुछ ऐसे केसेस भी सामने देखने को मिले हैं, ऐसे केसेस भी सामने आए जिसमें लोगों का कहना है कि अगर हमने लिखवाया है तो लिखवाया है और हम जो है वो उस पर उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता और उन्हें अगर चालान देना पड़ेगा तो वो उसके लिए भी वो रेडी हैं। तो ये बहुत बहुत गलत जो है वो मानसिकता दर्शाता है कि आप किस तरीके से कानून का उल्लंघन कर रहे हैं और ऊपर से आप उसके ऊपर जोर दिखा रहे हैं कि आपको अगर अगर आप चालान लेना चाहते हैं तो आप चालान ले ले लीजिए, लेकिन हम नहीं हटाएंगे। तो ये बहुत गलत हो जाता है।
बिल्कुल भारती आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि कई जगह से ऐसी वीडियो भी वायरल हो रही है, खबरें भी सामने आ रही हैं जहाँ पर कई सारे ऐसे लोग हैं जो चालान देने को तैयार है। उनका साफ तौर पर यही कहना है कि हम चालान दे देंगे लेकिन हम अपनी जो भी जाति है या जो भी गाड़ी पे लिखा हुआ है उसको नहीं हटाएंगे। तो ऐसे में पुलिस वालों से भी लगातार झड़प होती है, लेकिन उसके बाद भी लोग नहीं मानते हैं।
प्रद्युम्न, ऐसे में मैं एक सवाल आपसे भी करना चाहूंगी कि क्या लगता है कि कैसी मानसिकता है लोगों की, क्यों जो है वो इस तरीके की चीजें जो है वो की जाती हैं?
देखिए, Uttar Pradesh की हम बात करते हैं तो यहाँ पर जाति को सबसे ज़्यादा महत्वता दी जाती है। ऐसे में अगर आपकी जाति कोई भी हो, वो आपकी गाड़ी के पीछे लिखा हुआ है तो वो एक समाज से आप जुड़ जाते हैं, चाहे ब्राह्मण समाज हो या फिर यादव समाज हो, कोई भी समाज हो, उससे आप जुड़ जाते हैं तो कहीं ना कहीं आपको एक वो ताकत का एहसास होता है। या फिर आपकी कोई भी ऐसी पोस्ट है या फिर आप अधिवक्ता हैं या वकील हैं तो आपने वो लिखवा रखा है तो उससे आपको फ़ायदा मिल सकता है, क्योंकि चेकिंग जब होती है पुलिस की चेकिंग तो एक बार को पुलिस इतना ध्यान नहीं देती है, क्योंकि आपको उनको पता है कि आप अधिवक्ता हैं तो आपसे फिर फालतू का झमेला में वो नहीं पड़ती है। ऐसे में इस तरीके के दुरुपयोग भी किए जाते हैं, तो कहीं ना कहीं उन फायदों से बचते हैं ऐसे लोग, तो इसलिए कानून लाया जा रहा है कि अगर अब ऐसा कुछ होता है तो उस पर चालानी कार्रवाई तो आमतौर पर की ही जाएगी। लेकिन ये देखने वाली बात जरूर रहेगी कि कुछ फायदा भी मिलेगा या फिर कानून आया है और चार दिन बाद ये ठंडा पड़ जाएगा, उसके बाद।
क्योंकि बहुत क्योंकि बहुत लंबे समय से कानून तो है ही। अब एक किसी एक ने जो है वो पीएमओ को लेटर लिखा और तमाम तरीके की शिकायतें की, उसके बाद चीजें जो है वो होने लगी, लेकिन एक्ट तो बहुत पहले से है प्रद्युम्न, तो पहले से इस चीज के ऊपर क्यों इम्प्लीके क्यों उस तरीके से क्यों पुलिस ने भी कार्रवाई नहीं की, क्यों पुलिस भी जो है वो अनदेखा करती रही जब तक कि पीएमओ की तरफ से Uttar Pradesh सरकार को लेटर नहीं आ गया और पीएमओ की तरफ से बात कही नहीं गई। तो ये ये भी दिखाता है कि Uttar Pradesh में जो कानून व्यवस्था है वो किस किस लेवल पर है।
आमतौर पर आप देखते भी होंगे कि अगर आप पुलिस थाने में लेके कोई भी शिकायत जाती हैं तो वहां पर तुरंत कार्रवाई नहीं होती, उसको टाला जाता है। ऐसी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से जब ये लेटर आया है तो Uttar Pradesh सरकार हरकत में आ गई। जब सरकार हरकत में आई तो फिर प्रशासन को हरकत में आना स्वाभाविक हो जाता है। ऐसे में अब सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये एक्ट ला दिया गया था बहुत पहले से ही, लेकिन इस पर कोई भी इंप्लीमेंट नहीं हुआ। लेकिन अब जब शिकायत गई है तो उस पर अब इंप्लीमेंट हो रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल अब भी यही खड़ा होता है कि ये देखा जाएगा कि ये जो एक्ट आया है चालानी कार्रवाई कब तक चलेगी, क्योंकि चार दिन तो काम होता है लेकिन पांचवें दिन फिर वो पूरा माहौल ठंडा पड़ जाता है, पुलिस कार्रवाई नहीं करती है। तो ये जरूर देखने वाली बात भारती जरूर रहेगी।
बिल्कुल, अब अगर हम वापस इसी पर इस मुद्दे पर आएं तो जिस तरीके से ये जो तमाम चीज़ें, चाहे वो शुक्ला है, शर्मा है, तमाम चीज़ें जो हैं वो लिखी जाती हैं। इससे क्या कुछ जो है वो हासिल होता है? अक्सर जब पूछा गया कि क्या क्या आपको इससे हासिल होता है, क्यों आपने लिखवाया, तो लोगों का ये भी कहना था कि ऐसे ही हमने लिखवा लिया, हमें अच्छा लगा तो हमने लिखवा लिया। और कुछ लोग बचते हुए भी नजर आए जिनमें लोगों ने कहा कि मैंने नहीं लिखवाया, किसी और ने लिखवाया। तो ये जो एक जो, क्योंकि अगर आप गाड़ी लेकर निकल रहे हैं या आप जो है वो साथ चल रहे हैं तो आपकी जवाबदेही बनती है, आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप जिस चीज़ से भी ट्रैवल कर रहे हैं तो आप उस चीज़ को देखिए और चीज़ों को समझिए। हालांकि ये एक अलग बात है, लेकिन प्रद्युम्न, मानसिकता की जो हमने बात की तो कई विशेषज्ञों का कहना है, इवन अगर हम मनोवैज्ञानिक से भी अगर हमने जैसी हमारी बात हुई तो भी उनका यही कहना था कि ये जो स्थिति है, जिस तरीके से लोग जो है वो इस तरीके की हरकतें करते हैं, अपनी गाड़ियों पर तमाम चीज़ें लिखवाना, नंबर प्लेट पर तमाम चीज़ें लिखवाना, तो ऐसे में उन लोगों की जो मानसिकता है वो यही दर्शाती है कि आप सिर्फ अपना रुतबा दिखाना चाहते हैं, आप अपना रोब जमाना चाहते हैं। ऐसे में आपने देखा होगा कि जब कुछ एक्सीडेंट्स होते हैं, क्योंकि हमारे देश में एक्सीडेंट्स का जो नंबर स्केल है वो बहुत ऊपर है, तो जब एक्सीडेंट्स होते हैं और ऐसे में जब कोई गाड़ी किसी गाड़ी को हिट करती है, तब जब वो तमाम चीज़ें लिखी होती हैं तो एक एक नई मेंटालिटी बन जाती है। अब आप उस मेंटालिटी से ऊपर नहीं आ पाएंगे, आप उस मेंटालिटी से देखेंगे उस इंसान को और फिर उसके बाद आप वैसा ही रिएक्ट करेंगे। तो ये कहाँ तक ठीक है?
बिल्कुल भारती, जिस तरीके से आप जिक्र कर रही थी कि इसका जो मानसिकता जरूर दर्शाता है ये ऐसे लोगों की कि गाड़ी के पीछे नाम लिखवा लेते हैं, क्योंकि अगर आप किसी भी क्षेत्र की बात करते हैं तो वहाँ के जो लोकल लोग होते हैं वो ज़रूर इस तरीके से अपने नाम लिखवाते हैं, जिससे कि अगर कल को कोई बात हो जाती है तो उनकी गाड़ी को कोई रोकता नहीं है। और जो बाहर के लोग होते हैं वो जब पढ़ लेते हैं उनकी जाति तो ऐसे में वो समझ जाते हैं कि यहाँ के लोकल लोग हैं तो इनसे ना लड़ा जाए। ऐसे में उन लोगों को बहुत फ़ायदा मिल जाता है या फिर वो गुंडागर्दी भी करते हैं। तो ऐसे बहुत बड़ी चीज़ें हैं जो अब सरकार उस पर ध्यान दे रही है, कार्रवाई भी कर रही है।
जी प्रद्युम्न, और इसमें एक अच्छी बात यह है कि जिस तरीके से अभी ये कार्रवाई शुरू हुई है, हालांकि कितने दिन चलेगी इसका तो हमें भी नहीं पता, तो जो कार्रवाई शुरू हुई है इसमें जो अपनी गाड़ियों की जो शीशे हैं वो काले करवा लेते हैं, तमाम चीज़ें फिल्म जो है वो उस पर लगी होती है, तमाम चीज़ें जो होती हैं जो कि एक गाड़ी के ऊपर जो है वो लगाना वो किसी को आहत कर सकती है, ये तमाम चीज़ें हो सकती हैं। तो ऐसे में ये अच्छी बात है कि इस इस एक्ट के थ्रू, यानी कि अब जो इस पर कार्रवाई होनी शुरू हुई है, ऐसे में उन लोगों वो लोग भी टारगेट होंगे और उन लोगों को भी बाहर निकाला जाएगा, उन लोगों की भी गाड़ी के जो है वो चालान किए जाएंगे या गाड़ियां जो है सीज की जाएंगी। और अब तक करीब, आपको बता दें कि अब तक करीब 1500 से ज्यादा गाड़ियां जो है वो सीज की जा चुकी हैं इसी इसी सिलसिले में। और अब उम्मीद है कि ज्यादा से ज्यादा गाड़ियां जो है वो इस पर चालान होंगे और सीज की जाएंगी, ताकि जो है एक अवेयरनेस शुरू हो, एक लोगों में एक डर आए कि नहीं ये जो है ये एक गलत तरीके से जो है हम अपनी गाड़ियां चला रहे हैं, तो उसको जो है वो डिफेंड करना, और जिस तरीके से लोग डिफेंड भी करते हैं वो डिफेंड करना भी उसको बंद करेंगे।
लेकिन भारती, इसमें एक चीज़ ये भी सामने आती है कि जाति सूचक शब्द की ही बात नहीं है, यहाँ पर बात यह है कि अगर आपकी नंबर प्लेट पर कुछ भी नाम लिखा होगा या आपका पोस्ट लिखी हुई है, क्या आप काम करते हैं, या फिर पूर्व विधायक लिखा हुआ है या कुछ भी पूर्व चेयरमैन लिखा हुआ है, तो उस पर भी कार्रवाई होगी। इसलिए हम आपसे साफ तौर पर जिक्र करना चाहते हैं और आपसे अपील भी करना चाहते हैं कि इस तरीके का कोई भी नाम अपनी गाड़ी पर ना लिखें, क्योंकि अगर आप कुछ भी लिखते हैं तो उस पर चालानी कार्रवाई तो जरूर हो जाएगी। जरूर ये कह सकते हैं कि हजार रुपए की नहीं होगी, लेकिन पाँच सौ रुपए की चालानी कार्रवाई तो ऐसे में हो जाएगी। तो इसलिए अगर आपको अपनी जेब बचानी है, पैसे बचाने हैं, तो इस तरीके की कामों को ना करें, ऐसे काम करने से बचें, क्योंकि पीएमओ की तरफ से ये संदेश आया है और जब प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से कोई चीज आती है तो बेहद ही गंभीर वो जरूर हो जाती है।
बिल्कुल, और अगर आप यूपी में हैं तो तो आपको सावधान होने की ज़रूरत है ही। साथ ही अगर आप यूपी से बाहर से भी हैं तो अभी कुछ समय बाद आपकी भी गाड़ियाँ जो हैं वो सीज कर ली जाएंगी, आपके ऊपर भी चालान लगाया जाएगा अगर आपकी गाड़ी पर भी कहीं कुछ जाति सूचक शब्द लिखा हुआ है तो। इसलिए आपको सावधान होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। प्रद्युमन, और क्या कुछ लगता है कि कितनी कार्रवाई जो है वो अब तक, जिस तरीके से हमने देखी कि अब तक कार्रवाई जो भी कुछ हुई है, लेकिन अब क्या कुछ इसमें हो सकता है? और अगर हम धार्मिक धार्मिक तरीके से भी इस चीज़ को देखना चाहें तो बाकी लोगों का क्या कहना है, क्योंकि जिस तरीके से जो चाहे वो पंडित हैं चाहे वो मौलवी हैं, जो तमाम लोग हैं वो भी इन सब चीज़ों को लेकर बहुत जो है वो इमोशनल रहते हैं एक तरीके से, तो इस पर क्या कुछ उन लोगों का भी कहना है?
लेकिन भारतीय इसमें खास बात यह भी है कि जिस तरीके से परिवहन विभाग के जो रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं उसको फॉलो करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। आमतौर पर यह भी देखा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी के हों या फिर कोई भी ऐसी पार्टी हो जिसके झंडे लगा ले लगा लेते हैं कार्यकर्ता, तो उसका भी कहीं ना कहीं प्रभाव पड़ता है। तो ऐसे में उस पर भी अब कार्रवाई की जाएगी और जो उसके रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं उसको फॉलो करना तो बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए अब ट्रैफिक पुलिस को ये पूरी पावर है कि ऐसे लोगों को तुरंत पकड़े और उनकी चालानी कार्रवाई भी करे।
बिल्कुल, और जहां तक बात आपने किसी पार्टी विशेष के झंडों की की या फिर किसी पार्टी विशेष के लोगों की कही, तो ऐसे में जो है वो ये भी देखना बहुत दिलचस्प होगा कि एक लंबा वक्त अगर ये चीज़ें चलती हैं और अगर ट्रैफिक पुलिस जो है, यूपी की ट्रैफिक पुलिस इन सब चीज़ों पर अंकुश लगाने में अगर सक्षम होती है तो आने वाला वक्त जो है वो इलेक्शंस का है। देखिए 2022 में जब इलेक्शन आएंगे तो उस समय पर ये जो झंडे लगा के जिस तरीके से रैली की जाती है, तमाम लोगों जो है वो लगाए जाते हैं गाड़ियों पर और पूरा पूरी तरीके से एक प्रदर्शन किया जाता है विधायक और तमाम चीजों को लेकर, तो वो कि, वो किस तरीके से आगे जो है वो देखा जाएगा, क्योंकि प्रशासन की तरफ से ही जो है वो चीजें अब इंप्लीमेंट करवाई जा रही है और प्रशासन ही इस सब चीजों में इन्वॉल्व होगा, तो वो वक्त भी होगा जब हम देखेंगे कि किस तरीके से इन सब चीजों को इंप्लीमेंट करवाया जाएगा।
बिल्कुल, ये आप सही कह रहे हैं कि वो वक्त भी आने वाला है, उस वक्त में ज़रूर देखा जाएगा, क्योंकि जब पार्टी की रैली होती है तो ऐसे में सबसे ज़्यादा झंडों का उपयोग किया जाता है, लोगो लगाए जाते हैं, तो वो भी देखा जाएगा। लेकिन यहाँ पे खास तौर पर बात हो रही जाति सूचक शब्द की, क्योंकि अपनी जाति वहाँ पर लिखवाई जाती है, तो ऐसे में अगर आप जाति लिखवाते हैं तो पहले तो आपको एक बार कम चालान देना पड़ेगा, लेकिन अगर आप दोबारा पकड़े जाते हैं तो उसकी जो चालान की कीमत है वो यहाँ पर डबल हो जाएगी। ऐसे में आपको डबल चालान भुगतना पड़ेगा और अगर आप फिर भी नहीं मानते हैं तो उसके बाद आप पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि ऐसे कई लोग मिले हैं जो इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि हम चाहे चालान दे देंगे लेकिन हम अपनी जाति को गाड़ी से नहीं हटाएंगे। तो उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई करने की हिदायत देके उनको पहले छोड़ा जाता है, उसके बाद अगर वो फिर भी नहीं मानते हैं तो फिर उनको सख्त कार्रवाई उनके ऊपर की जाती है।
और गाड़ी सीज करने की भी जो है वो खबरें आई हैं और 1500 के करीब गाड़ियां सीज भी हुई हैं, तो ऐसे में अ, सावधान रहने की बेहद ज़रूरत है कि आप जो है वो अपनी गाड़ी से तमाम स्टिकर्स और तमाम चीज़ें जो है उतारें ताकि आपकी गाड़ी सीज ना हो, आपका चालान जो है वो जब्त ना हो और आप फ्रीली जो है वो गाड़ी अपनी अ, चला सकें।
फिलहाल इस खास पेशकश में सिर्फ इतना ही, बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।